फादिल का दे परताब भाग दे वेचे बने प्रेस क्लब दे दफ्तर दे अंदर बिना दवाई हर्त रांदी बिमारी दा इलाज करन वाले संत जग्दीश मुनी दा केम्प जारी वड़ी गिंती दे वेच पोंच रहे हन लोग फादिल का दे परताब भाग दे वेचे बने प्रेस क्लब दे दफ्तर दे अंदर संत जग्दीश मुनी दा बिना दवाई हर्त रांदी बिमारी दा इलाज करन दा केम्प जारी है और यह 464 पूरे जो हमारा कैम्प है और इस कैम्प के अंदर तकरीबन पूरे हिंदोस्तान से खास करके सीपी के बच्चे गेहूं से इलर्जी के बच्चे और वी जो बच्चे चलन फिर नहीं सकते तो उनका नियूरो हीलिंग में इलाज है यह प्राकृतिक चिकिसा है तो बारा बार इलाज कराना पड़ता है हर मीने पास दिन के लिए तो बच्च ठीक हो जाता है और तकरीबन 17-1800 बच्चे इस परकार सीपी के और यह ठीक हो चुके है यहूं से लर्जी के तकरीबन 24-25 जार बच्चे जो है वो इन शिवरों के अंदर ठीक हो चुके और भी जो लोकल और तकरीबन बार से भी आ रहे हैं और सब का इलाज हो रहा है तकरीबन 7-800 के खरीब पेशेंट आज जिस तक आचुके आज चार तरिक होगी और सब को इस पद्धिती से भरपूर भाइदा है जितने भी लोगों ने इलाज लिया है चाहे उनको कोई बिमारी है क्रो वो पूरी तरह ठीक हो रहे हैं सब को खूब फाइदा है और शेहर वासियों के लिए ये बड़ी खुशी की बात है कि पूरे देश से लोग पहुंच करके यहां अपने फाजिलका के अंदर जो है वो लाब ले रहे हैं फाइदा ले रहे हैं और जब कोई आदमी दुखी ह होता है वो ठीक होता है तो उस शेहर के और उन लोगों की कुन करता है यह हमारा मिशन है कि सब लोग ठीक हों सब खुश हों और स्वस्त हों नमस्कार